आज हम बात करने वाले हैं नाम भक्ति के रहस्य के बारे में। नाम भक्ति क्या है? इसका मतलब है भगवान के नाम को याद करना और उसका जाप करना। यह एक साधना है जो हमें ईश्वर के करीब लाती है। नाम भक्ति का अर्थ है भगवान के नाम का जप करना, उसे बार बार दोहराना। यह एक ऐसा माध्यम है जिससे हम अपने मन को शुद्ध कर सकते हैं और आत्मा को शांति प्रदान कर सकते हैं। यह एक खास तरह की भक्ति है जहां हम भगवान के अलग अलग नामों को जपते हैं और उनकी तारीफ करते हैं। हर नाम में एक विशेष शक्ति होती है जो हमारे जीवन को सकारात्मक ऊर्जा से भर देती है। नाम भक्ति को हर धर्म में बहुत माना जाता है क्योंकि इसके लिए किसी खास जगह या सामान की जरूरत नहीं होती। ये एक ऐसी साधना है जिसे हम कहीं भी कभी भी कर सकते हैं। आप इसे कभी भी कहीं भी कर सकते हैं, चाहे आप घर पर हों, काम पर हों या यात्रा कर रहे हों। भगवान का नाम जपना हमेशा संभव है। संत तुलसीदास जी ने कहा था, राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट। इसका मतलब है कि राम नाम का जाप एक खजाना है, इसे जितना कर सको करो। पंजाब के दिल में एक आत्मा ने एक असाधारण यात्रा शुरू की। यह यात्रा केवल भौतिक दुनिया से परे थी, यह आत्मा की गहराइयों में उतरने की यात्रा थी। उनका नाम था बुल्ले शाह, एक ऐसा नाम जो प्यार, भक्ति और आध्यात्मिक ज्ञान का प्रतीक है। बुल्ले शाह का जीवन एक ऐसा जीवन था जिसने अनगिनत लोगों को प्रेरित किया। 1680 में सैयद अब्दुल्ला शाह कादरी के रूप में जन्मे बुल्ले शाह का जीवन सच्चाई की तलाश की शक्ति का प्रमाण था। उनका जन्म एक साधारण परिवार में हुआ था, लेकिन उनकी आत्मा असाधारण थी। छोटी उम्र से ही उन्होंने ज्ञान की गहरी प्यास और ईश्वर से जुड़ने की तमन्ना दिखाई। यह प्यास उन्हें पारंपरिक शिक्षा से परे ले गई। बुल्ले शाह का प्रारंभिक जीवन पारंपरिक इस्लामी शिक्षा में डूबा हुआ था। उन्होंने अपने शिक्षकों से बहुत कुछ सीखा और धार्मिक ग्रंथों का गहन अध्ययन किया। उन्होंने अरबी और फारसी में महारत हासिल की, धार्मिक ग्रंथों की गहराई में उतरते हुए। उनके ज्ञान की गहराई ने उन्हें एक विद्वान के रूप में प्रतिष्ठित किया। फिर भी उनके जिज्ञासु मन को सिर्फ ज्ञान से ज्यादा कुछ चाहिए था। वह केवल पुस्तकों में नहीं, बल्कि जीवन के हर पहलू में सच्चाई की खोज कर रहे थे। वह ईश्वर के सीधे अनुभव के लिए तरसते थे, एक ऐसी लालसा जिसने उनके पूरे जीवन को आकार दिया। यह लालसा उन्हें एक साधक से एक संत में बदलने की यात्रा पर ले गई। ज्ञान की खोज ने बुल्ले शाह को एक प्रसिद्ध विद्वान बना दिया। इस्लामी धर्मशास्त्र के बारे में उनकी समझ गहरी थी और उनकी अंतर्दृष्टि कई लोगों द्वारा मांगी जाती थी। हालांकि उनका दिल बेचैन था। उन्होंने अपने भीतर एक खालीपन, एक आध्यात्मिक शून्यता महसूस की जिसे पारंपरिक शिक्षा पूरी नहीं कर सकी। इस आंतरिक तड़प ने उन्हें एक नए रास्ते पर स्थापित किया, एक गहरे सत्य की तलाश में। उन्होंने आध्यात्मिक गुरुओं की तलाश की, गहन चर्चाओं और वाद विवादों में शामिल हुए। उन्होंने ध्यान और प्रार्थना में खुद को विसर्जित कर दिया, सांत्वना और मार्गदर्शन की तलाश में।
बुल्ले शाह के जीवन ने एक परिवर्तनकारी मोड़ लिया जब उनकी मुलाकात उनके आध्यात्मिक गुरु शाह इनायत कादरी से हुई। यह मुलाकात एक महत्वपूर्ण मोड़ साबित हुई जिसने उनकी आत्मा में आग लगा दी। इनायत शाह, एक सूफी संत, ने बुल्ले शाह के भीतर सच्चाई की तीव्र इच्छा को पहचाना। इनायत शाह के मार्गदर्शन में बुल्ले शाह ने आत्मखोज की यात्रा शुरू की। उन्होंने सामाजिक मानदंडों को त्यागना और प्रेम और भक्ति की सरलता को अपनाना सीखा। इसने एक विद्वान से एक श्रद्धेय संत में उनके परिवर्तन की शुरुआत को चिन्हित किया। बुल्ले शाह की शिक्षाओं के मूल में प्रेम और भक्ति की शक्ति है। उनका मानना था कि सच्ची आध्यात्मिकता धार्मिक सीमाओं को पार कर जाती है, जो ईश्वर के साथ सीधे और व्यक्तिगत संबंध की वकालत करती है। सूफी रहस्यवाद से सराबोर उनकी कविता इस गहन प्रेम को व्यक्त करने का माध्यम बनी। बुल्ले शाह के शब्द जीवन के सभी क्षेत्रों के लोगों के साथ गूंजते थे। उनके सरल लेकिन गहन छंदों ने सार्वभौमिक सत्यों की बात की, प्रिय से बिछड़ने का दर्द, मिलन का आनंद और एक उच्च शक्ति के प्रति समर्पण का महत्व। भाग पांच, व्यवस्था को चुनौती। बुल्ले शाह पाखंड और सामाजिक अन्याय के निडर आलोचक थे। उन्होंने अपने समय के धार्मिक और सामाजिक ढोंग को बेनकाब करने का साहस दिखाया। उनके विचार और उनके शब्द समाज के उन हिस्सों को झकझोरने के लिए थे जो अन्याय और असमानता को बढ़ावा देते थे। उन्होंने कठोर रीति रिवाजों और हठधर्मिता को चुनौती दी, जिनके बारे में उनका मानना था कि वे सच्चे आध्यात्मिक विकास में बाधा डालते हैं। बुल्ले शाह ने उन परंपराओं को भी सवालों के घेरे में लिया जो मानवता के मूल्यों के खिलाफ थीं। उनके लिए सच्ची आध्यात्मिकता का मतलब था प्रेम, करुणा और समानता। उनकी कविता उत्पीड़न के खिलाफ एक हथियार बन गई, जो खोखले धार्मिक प्रथाओं को उजागर करती है। उनकी रचनाएं न केवल साहित्यिक उत्कृष्टता का उदाहरण थीं, बल्कि सामाजिक जागरूकता का भी प्रतीक थीं। उनकी कविताओं ने लोगों को सोचने और अपने जीवन में बदलाव लाने के लिए प्रेरित किया। उन्होंने धार्मिक नेताओं के अधिकार पर सवाल उठाया, जिन्होंने व्यक्तिगत लाभ के लिए जनता का शोषण किया। बुल्ले शाह ने उन नेताओं की आलोचना की जो धर्म का उपयोग अपने स्वार्थी उद्देश्यों के लिए करते थे। उनके विचारों ने लोगों को अपने अधिकारों के प्रति जागरूक किया और उन्हें अन्याय के खिलाफ खड़े होने के लिए प्रेरित किया। सत्ता के सामने सच बोलने की बुल्ले शाह की टोलमे ने उन्हें प्रिय और भयभीत दोनों बना दिया। उनकी निडरता ने उन्हें एक ऐसा व्यक्तित्व बना दिया जिसे लोग सम्मान और डर दोनों की नजर से देखते थे। उनकी सच्चाई और ईमानदारी ने उन्हें एक अद्वितीय स्थान दिलाया। प्रेम और एकता के उनके संदेश ने उन लोगों को धमकी दी जो विभाजन और कलह पर पनपते थे। बुल्ले शाह का मानना था कि सच्चा धर्म वह है जो लोगों को जोड़ता है, न कि उन्हें अलग करता है। उनके संदेश ने समाज में एकता और भाईचारे की भावना को बढ़ावा दिया।
भाग छह, बाधाओं को तोड़ना, एकता का संदेश। धार्मिक तनावों के दौर में बुल्ले शाह एकता के प्रकाश स्तंभ के रूप में उभरे। वह जाति, पंथ और धर्म की सीमाओं को पार करते हुए मानवता की एकता में विश्वास करते थे। उनका संदेश पंजाब के विविध सामाजिक ताने बाने में गहराई से गूंजा। उनकी कविता ने प्रेम, करुणा और सहानुभूति के साझा मूल्यों का जश्न मनाया। उन्होंने उन पूर्वाग्रहों और भ्रांतियों को चुनौती दी जिन्होंने समुदायों को विभाजित किया। एक ऐसे समाज की वकालत की जहां दिल सतही मतभेदों से परे जुड़े हों। भाग सात, एक संत की स्थायी विरासत। बुल्ले शाह एक महान सूफी संत जिनकी शिक्षाएं और कविताएं आज भी जीवित हैं, हमें प्रेम और सहिष्णुता का महत्व सिखाती हैं। उनकी मृत्यु के सदियों बाद बुल्ले शाह की विरासत लाखों लोगों को प्रेरित करती है। उनकी कविताएं और संदेश आज भी लोगों के दिलों में गूंजते हैं, हमें एकता और भाईचारे का महत्व याद दिलाते हैं। उनका प्रेम, सहिष्णुता और आध्यात्मिक जागृति का संदेश समय और भौगोलिक सीमाओं को पार करता है। बुल्ले शाह की शिक्षाएं हमें यह सिखाती हैं कि सच्ची आध्यात्मिकता किसी भी सीमा में बंधी नहीं होती। उनकी कविता, जिसका कई भाषाओं में अनुवाद किया गया है, दुनिया भर में सच्चाई के साधकों के साथ प्रतिध्वनित होती रहती है। उनकी रचनाएं विभिन्न संस्कृतियों और समाजों में समान रूप से प्रासंगिक हैं। बुल्ले शाह की शिक्षाएं आज के समय में विशेष रूप से प्रासंगिक हैं, जहां विभाजन और संघर्ष अक्सर हमारी साझा मानवता पर हावी हो जाते हैं। उनकी शिक्षाएं हमें यह याद दिलाती हैं कि प्रेम और सहिष्णुता ही सच्ची मानवता की पहचान है। उनका प्रेम और एकता का संदेश हमारे मतभेदों से परे देखने और अपनी साझा जमीन को अपनाने की याद दिलाता है। बुल्ले शाह की विरासत हमें यह सिखाती है कि हम सभी एक ही मानवता का हिस्सा हैं और हमें अपने मतभेदों को भुलाकर एक साथ आना चाहिए। भाग आठ, पंजाबी संस्कृति पर बुल्ले शाह का प्रभाव। पंजाबी संस्कृति पर बुल्ले शाह का प्रभाव गहरा और बहुआयामी है। उनकी कविता पंजाब की आत्मा में गहराई से समा गई है, प्रसिद्ध कलाकारों द्वारा गाई जाती है और रोजमर्रा की बातचीत में गूंजती है। उनके छंद पंजाबी पहचान का अभिन्न अंग बन गए हैं। उनका प्रभाव संगीत और साहित्य से परे है। बुल्ले शाह की शिक्षाओं ने पंजाबी सिनेमा, रंगमंच और दृश्य कलाओं को प्रभावित किया है। प्रेम और सहिष्णुता के उनके दर्शन ने अंतरधार्मिक संवाद और समझ को बढ़ावा देते हुए क्षेत्र के सामाजिक ताने बाने को आकार दिया है।
भाग नौ, निष्कर्ष, एक कालातीत संदेश। बुल्ले शाह का जीवन और शिक्षाएं एक कालातीत संदेश देती है, एक ऐसा संदेश जो धार्मिक और सांस्कृतिक सीमाओं को पार करता है। उनकी यात्रा हमें याद दिलाती है कि आध्यात्मिकता का सच्चा सार प्रेम, करुणा और ईश्वर के साथ गहरे संबंध में निहित है। भौतिक साधनाओं से प्रेरित दुनिया में बुल्ले शाह का संदेश आशा की किरण के रूप में कार्य करता है, जो हमें प्रेम की परिवर्तनकारी शक्ति और भीतर सत्य की तलाश के महत्व की याद दिलाता है।